कोटा बुंदी लोकसवा सीट पर चुनाव संपन होने के बाद में राष्ट्री स्तर की दोनों पार्टियों के प्रत्याशी संतुष्ट दिखाई दे रहे हैं। जुरान दोनों पार्टियों के प्रत्याशियों ने मतदान का पृतिशत जो बढ़ने के साथ अपनी अपनी जीत का दावा किया है और इसी कड़ी में भाषप्रा पृत्याशियी ओम बिर्ला ने कहा कि लोकसभख शेतर में जो एतिहासिक मतदान हुआ है उससे ऐसा लगता है कि जनता दोबारा नरेंदर मोधी को प्रधानमंत्री बनाना चाहती है वहीं कॉंग्रिस पत्याशी राम नरायन मीना ने भी बड़े हुए मतदान प्रतीशत को कॉंग्रिस के पक्ष में माना है राम नरायर मीनायक ने कहा कि जनता मोधी नाम से तंग आ चुकी है और इसलिए लोगों ने बढ़ चड़ कर मतदान किया है और साथी देश की जनता एक बार फिर से बदलाव चाहती है मद्दान पतीशच जब बनता है जब वर्तमान सरकार के परतीश लोगों के विशेष्टा प्रमानिकता है और मैं इलाके में गया तो मुझे लगता है कि देश की जनता फिर से नहिंद मोधी जी को प्रधामनती बनाना चाहती है और यह चुनाव प्रसिडेंट इलेक्शन की तरह का इलेक्शन हुआ है कि लोग सीध है मोधी जी को प्रधान मत्री बनाने के लिए चुनाव को लख रहता है मैं मांगते चलता हूँ कि कॉंग्रेस से भारते जनता पार्टी काफी पीछे रह गई है करीब करीब सभी विजान सबक्षेतों पे कॉंग्रेस बढ़त की हो रहा है यह मेरा अपना हाक लान है कि मोधी मोधी नाम से आम मद्दाता प्रेसान हो चुके हैं करने का माबला है हिर यह सारी बाते मिला करके अपरष्ट हो चुका इक भारते जनता पार्टी काफी पिछे झाल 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 झाल